आदरनी राश्रुपति महोदे एवं उपस्तित सभी महानुबावगन विश्य के सबसे बड़े लोगतंत के प्रथमनागरी के समक्ष एवं इस एतिहासिक दर्बार हॉल में अपने अनुभवों को व्यक्त करने का अफसर मिलना मेरे लिए अत्यान्थी गौरव एवं सम्मान का विश्य है माननी महोदे मैं मध्यप्रदेश के सत्ना जिले के एक छोटे से गाउं अंदरा को की निवासी हूं जहां प्राथमिक सिक्षा की गुनवत्ता एवं महिलाओं की साक्षर्टादर आज भी चिंता का विश्य है इसके बावजूद मैं अभारी हूं महोदे उन् अपने जीवन की प्रात्मिक्ता बनाई उन्होंने मुझे अपने गाउं अपने देश और अपनी संस्कृति पर सदैव गर्व करना सिखाया और इसका ही परिनाम है कि मैं आजना के अवल अपने गाउं बलकि अपने संपून राष्ट के निर्मान में सहयोग देने के काबि माननी महोदय एक प्रसिक्षू से एक जिम्मेदार सिवल सेवक बनने का हमारा सफर लाल भार्दु शास्री रास्टी प्रशासनिक अकादमी मसूरी के बानवे फाउंडेशन कोर्स से प्रारम हुआ जहां पर अनुशासन, समय बद्धता एवं अंतर सेवा कमराडरी जैसे म पूल भूद गुन हमें सिखाये गए, स्वस्त शरीर में ही एक स्वस्त व्यक्तितों का विकास होता है और इसका अभ्यास हमें प्रातह कालीन पीटी एवं युगासनों से कराया गया, पाठेतर गत्विधियों के द्वारा हमें आपस में जीवन परियन संबंध मित्रता ए एवं अंतर नहीं किया, परिवीक्षा के प्रथम फेस के प्रसिक्षन के दोरान अकाडमी में हमें एक जिम्मेदार सिवल सेवक के सारे गुनों से निशनात किया गया, विशेशक गुद्वारा, हमें भूरा जश्व, दंड प्रिक्रिया सहीता, भारतिये दंड सहीता, यह हमारे लिए बहुत महत्यकून समय रहा, क्योंकि हमने समाने जन्मानस के साथ सरकारी तंत्र का संबंध एवं उस तंत्र के एक हिस्से के तौर पर हमारी अपने जिम्मेदारियों को हम समझ पाए, एक सिविल सेवक के रूप में जब मैं प्रथम बार कलेक्टर कार्या ल अधी के लिए सहायक सचिव के तौर पर केंद्र सरकार के साथ भी कारे करने का एवं सीखने का अवसर मिला, इन दो वर्षों की यात्रा के उपरांथ महोदे हम स्वयम को राश्र निर्मान हेतू अधिक प्रेरित एवं समर्पित पाते हैं, मैं अपने शब्दों को यहीं प तो दुनिया वाले चिर्यूबा नाम से जानेंगे, धन्यवाद जहें